Welcome to question and answer episode four. तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए हम अपने पहले सवाल पर आते हैं। पहला सवाल पूछा है मुझसे नेपाल से ईशान ने। तो मिस्टर ईशान लिखते हैं कि हमारे प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं भगवान राम की जन्म पैदाइश यानी नेपाल में हुई थी, अयोध्या में नहीं, आपका क्या कहना है? तो ईशान साहब, आपके प्रधानमंत्री कुछ और नहीं बस सियासत कर रहे हैं। उनका दिया हुआ ये स्टेटमेंट पूरी तरीके से पॉलिटिकल स्टेटमेंट है। दरअसल आजकल पूरी दुनिया में लोगों को मजहब के नाम पर, धर्म के नाम पर बांटकर उनके बीच में नफरत फैलाकर करी जा रही सियासत काफी फल फूल रही है, क्योंकि लोगों को धर्म और मजहब के नाम पर बांटकर उनके बीच में नफरत फैलाकर उनका उनको बेवकूफ बनाकर उन पर हुकूमत करना आसान हो जाता है, जैसा कि आजकल भारत में हो रहा है। जबकि दुनिया का कोई भी मजहब दूसरे मजहब के साथ नफरत करना, उनके साथ वायलेंस करना नहीं सिखाता है। मैं मुसलमान हूं, मेरा मजहब इस्लाम दूसरों दूसरे मजहबों की भी इज्जत करना सिखाता है, दूसरे मजहब के लोगों से भी प्यार से, उनके साथ मोहब्बत के साथ रहना सिखाता है। हिंदू हो, सिख हो, ईसाई हो, जैन हो, दुनिया का कोई भी मजहब हो, ये दूसरे मजहब के साथ नफरत करना हरगिज नहीं सिखाता है। पर सियासी लोग इस धर्म और मजहब का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसका जीता जागता एग्जाम्पल हमारे देश भारत में देखने को मिल रहा है। जैसे ही आपके प्रधानमंत्री ने कहा कि भगवान राम नेपाली थे, उनका जन्म नेपाल में हुआ था, ठीक उसके कुछ ही दिन के अंदर एक नेपाली को बनारस में पकड़कर उसका मुंडन कर दिया गया, उसके सर पर लिख दिया गया मुंडन के बाद जय श्री राम। ये सब किया गया था विश्व हिंदू सेना के लोगों की तरफ से। उसके सर पर मुंडन के बाद सिर्फ जय श्री राम ही नहीं लिखा गया, बल्कि उससे नेपाल के प्रधानमंत्री मुर्दाबाद भी कहलवाया गया और वहां खड़े लोग उसका वीडियो बनाते रहे और जय श्री राम के साथ साथ नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली मुर्दाबाद भी कहते रहे। वाराणसी पुलिस ने इस मामले में छह लोगों को गिरफ्तार किया है, पर जो मेन अभियुक्त था, जो मेन एक्यूज था, वो अभी भी फरार है। एसएसपी वाराणसी का कहना है कि ये जो पूरा मामला हुआ था, तो जिस इंसान का मुंडन किया गया था, उस पर जय श्री राम लिखा गया था, उस इंसान का नाम है धर्मेंद्र सिंह। और एसएसपी वाराणसी का ये कहना है कि ये छह लोग और जो दूसरा मेन एक्यूज है, उन लोगों ने ये मिलकर साजिश करी थी, धर्मेंद्र सिंह के साथ मिलकर साजिश करी थी, यानी कि धर्मेंद्र सिंह की भी मिली भगत थी। उसे इस काम के करने के लिए एक हजार रुपए दिए गए थे, यानी कि उसको एक हजार रुपए दिए गए थे कि वो अपना सर का मुंडन करवा करके जय श्री राम लिखवाए और और केपी शर्मा ओली जो नेपाल के प्रधानमंत्री हैं उनको मुर्दाबाद कहलवाए, यानी कि ये सारी मिली भगत थी उनके हिसाब से। तो मैं एसएसपी वाराणसी से सवाल करती हूं कि जब आपने इस सब काम के लिए छह अक्यूज को गिरफ्तार कर लिया है, तो धर्मेंद्र सिंह जिनको आप कह रहे हैं कि इस मामले में इन लोगों के साथ वो शामिल था, इनकी इस मिली भगत में शामिल था, तो आप उसको भी क्यों नहीं गिरफ्तार करते?
क्योंकि ये जो पूरी साजिश रची गई है ये दोनों मुल्कों के बीच माहौल को खराब करती है, तो आप धर्मेंद्र सिंह को भी गिरफ्तार करिए। तो आप लोग को एक और बात बता दें कि यही विश्व हिंदू सेना जिसने इस धर्मेंद्र सिंह का मुंडन करके इस पर जय श्री राम लिखा था, उसने एक दिन पहले पशुपतिनाथ मंदिर के बगल में एक पोस्टर लगाकर आ, उसकी फोटो खींच करके सोशल मीडिया पर जारी करी थी। उस पोस्टर पर लिखा हुआ था कि नेपाल के प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली ने जो अपना स्टेटमेंट दिया है भगवान राम के बारे में, उसको या तो वो वापस लें, नहीं तो जो यहाँ पर नेपाली लोग रहते हैं वो इसका खामियाजा भुगतने के लिए तैयार हो जाएं। तो ये धमकी भरा उन्होंने स्टेटमेंट जारी किया था और इसकी फोटो खींच करके इन्होंने सोशल मीडिया पर चलाई थी। तो ये पोस्टर चिपकाने के बाद शाम को ही विश्व हिंदू सेना ने गंगा घाट के किनारे जा रहे धर्मेंद्र सिंह को पकड़कर उसके साथ ये हरकत करी।
अभी उसमें से उस घटना में शामिल एक व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया गया है। उसी व्यक्ति के द्वारा ये वीडियो बनाया गया था। इस घटना में जो अन्य लोग शामिल हैं उनकी भी जानकारी हो गई है। उनकी गिरफ्तारी हेतु टीमें निकली हुई हैं, प्रयास जारी हैं। और ये भी बताना है कि इस घटना में जो भी लोग शामिल हैं उनके विरुद्ध बेहद कठोर कार्रवाई की जाएगी। स्थानीय संगठन चलाने वाले अरुण पाठक नाम के एक व्यक्ति के द्वारा ये पूरी घटनाक्रम को अंजाम दिया गया। ये जो भी शेष व्यक्ति हैं उसी के संगठन के सदस्य, उसी के साथी हैं और अरुण पाठक के द्वारा ही इस वीडियो को कल सोशल मीडिया पर पोस्ट।
तो ईशान जी, आपके प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली ने जो स्टेटमेंट दिया है वो प्योरली सियासत से ही रिलेटेड स्टेटमेंट है और उससे उनको नेपाल के अंदर वहां के इलेक्शन में उनको क्या फ़ायदा मिलने वाला है ये तो आप खुद ही जान सकते हैं। लेकिन उनके इस स्टेटमेंट की वजह से भारत में रह रहे वो लोग, वो सियासत करने वाले लोग जो मजहब के नाम पर नफरत फैलाकर सियासत करते हैं, वो लोगों को भी एक मुद्दा मिल गया है, वो लोग भी एक्टिव हो गए हैं और नेपाल के लोगों को थ्रेट कर रहे हैं या उनके साथ जो, जो इस तरह की हरकत करने का की धमकी दे रहे हैं, ये सिर्फ उस स्टेटमेंट के बाद से ही शुरू हुआ है। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरह से मजहब और सियासत आपस में जुड़ी हुई है।
हामी अहिले पनि ठानिरहेका छौँ। हामीले सीता भारतलाई, भारतका राजकुमार रामलाई सीता दियौँ। भारतका होइन, अयोध्याकालाई दिएका थियौँ हामीले। अयोध्या भनेको वीरगन्जभन्दा।
खैर चलिए अब दूसरे सवाल की तरफ बढ़ते हैं। तो दूसरा सवाल किया है डी के नईम साहब ने। नईम साहब लिखते हैं कि बीजेपी शहीद इंस्पेक्टर सुबोध सिंह के कातिलों को प्रधानमंत्री जन कल्याणकारी योजना जागरूकता अभियान यानी ऑर्गेनाइजेशन का महासचिव बना रही है। महासचिव तो नहीं, शायद जितना मेरी इंफॉर्मेशन है महामंत्री बना रही है। खैर जो भी हो, मतलब उनको कोई पद दिया जा रहा है।
जबकि योगी सरकार में इंस्पेक्टर सुबो, सुबोध कुमार सिंह के बेटे को अभी तक नौकरी नहीं दी गई है। तो नईम साहब, आपने जो हमसे सवाल किया है कि उत्तर प्रदेश में बुलंदशहर के दंगा रोकने के दौरान जो इंस्पेक्टर सुबोध कुमार सिंह शहीद हो गए थे, उनके बेटे को अभी तक नौकरी नहीं दी गई है, जबकि दूसरी तरफ उनके कत्ल के जो आरोपी हैं उसको भाजपा की तरफ से कोई पद दिया गया है किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। तो मैं आपके जवाब पर आऊंगी, लेकिन उससे पहले मैं रिपीट कर दूं कि आखिर हुआ क्या था जब इंस्पेक्टर सुबोध कुमार सिंह शहीद हुए थे। तो 2018 में गाय को काट कर बुलंदशहर में दंगा फैलाने की कोशिश करी गई थी और इंस्पेक्टर सुबोध कुमार सिंह इस दंगे को रोकने के दौरान शहीद हो गए थे। इसी दंगे के दौरान एक लड़का जो सियाना गांव का था, सुमित, वो भी मारा गया था। और सबसे चौंकाने वाली बात इस वक्त ये है कि उस लड़के को गौरक्षक बता करके अब उस गांव में मन, उसका मंदिर बना दिया गया है, बाकायदा उसका उस स्टैचू लगाया गया है। तो सुमित का जो मंदिर बनाया गया है उसमें उसका स्टैचू लगाया गया है। इस पूरे एपिसोड पर इंस्पेक्टर सुबोध कुमार सिंह के बेटे अभिषेक ने नाराजगी जताते हुए एनडीटीवी ऑनलाइन से बात करी थी। वो इस पर बोलते हैं कि उनके पिता ऑन ड्यूटी शहीद हुए थे, उनके पिता दंगों को रोकने में शहीद हुए थे। अगर वो इन दंगों को रोकने में कामयाब नहीं होते तो वहां कई लोगों की जानें जा सकती थी। और वो इस पूरे एपिसोड पर जो मंदिर बनाया गया है उस पूरे एपिसोड पर दुख जाहिर करते हुए कहते हैं कि उनके पिता के कातिलों को का मंदिर बनाया जा रहा है, उनके पिता के कातिलों को पूजा जा रहा है और उत्तर प्रदेश सरकार इस पूरे मामले में चुप बैठी है। तो दोस्तों, क्वेश्चन एंड आंसर का ये एपिसोड जारी रहेगा, लेकिन इससे पहले जो लोग हमारे इस चैनल पर नए हैं वो हमारा YouTube channel politicaltamashawithdrarshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि उनको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो W W W dot Patreon dot com D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आपका जो दूसरा सवाल है कि इंस्पेक्टर सुबोध सिंह के बेटे को अभी तक सरकार की तरफ से नौकरी नहीं दी गई है, तो आपको बता दें कि इंस्पेक्टर सुबोध कुमार सिंह की शहादत के बाद उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से तकरीबन चार पांच वादे करे गए थे, जिनमें से एक वादा ये था कि उनके बेटे को नौकरी दी जाएगी। दूसरा वादा था कि उन लोगों ने कुछ होम लोन ले रखा था अपना घर बनवाने के लिए, तो वो होम लोन सरकार की तरफ से दिया जाएगा, मतलब उसका पेमेंट सरकार करेगी। तीसरा था कि उनके नाम पर एक, एक रास्ता बनाया जाएगा। चौथा था कि उनको एक पेंशन दी जाएगी और उनको मुआवजा दिया जाएगा। तो आपको बता दें कि मुआवजा उनको दिया जा चुका है, मुआवजा तो दे दिया गया है, पेंशन भी उनकी चालू कर दी गई है, लेकिन जो कहा गया था कि होम लोन सरकार पे करेगी वो नहीं पे किया गया। उनके बेटे को जो नौकरी देने की बात करी गई थी वो नौकरी भी उनको उसको नहीं मिली अभी तक। और जो बोला था कि इंस्पेक्टर सुबोध कुमार सिंह के नाम से एक रास्ता बनाया जाएगा, एक सड़क बना बनाई जाएगी, तो वो सड़क भी उनके नाम की नहीं बनी है। तो नईम साहब, अब आपके उस सवाल पर आते हैं जहां पूछ रहे हैं कि इंस्पेक्टर सुबोध कुमार सिंह के कत्ल के आरोपी को भाजपा की तरफ से पद दिया जा रहा है। तो मेरे हिसाब से आप शायद बुलंदशहर के बीजेपी युवा मोर्चा के नेता शिखर अग्रवाल की बात कर रहे हैं। तो मैं अपने ऑडियंस को बता दूं, ये शिखर अग्रवाल वही हैं जो इंस्पेक्टर सुबोध कुमार सिंह के कत्ल के आरोप में जेल गए थे और जब वो जेल से बाहर आए तो उनका जोरदार स्वागत किया गया था, मालाएं पहनाई गई थी, जय श्री राम के नारे लगाए गए थे और तब भी उनका नाम बहुत सुर्खियों में आया था। तो इन्हीं शिखर अग्रवाल को अब 14 जुलाई 2020 को बुलंदशहर के बीजेपी अध्यक्ष अनिल सिसोदिया ने प्रधानमंत्री जन कल्याणकारी योजना जागरूकता अभियान नाम के संगठन का महासचिव का पद दिया हुआ है। अग्रवाल को बाकायदा जिम्मेदारी से संबंधित एक लेटर दिया गया है जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र modi की फोटो भी चिपकी है। उनको ये काम दिया गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जी ने जितनी स्कीम्स शुरू करी हैं उसकी इंफॉर्मेशन वो शहर में और गांव के दूर-दूर हिस्से तक पहुंचाएं। लेकिन जब इस मामले ने, इस पूरी खबर ने तूल पकड़ा तो अनिल सिसोदिया ने कहा कि इस संगठन का कोई लेना देना बीजेपी से नहीं है। तो अब अपने अगले सवाल की तरफ आते हैं। तो अगला सवाल पूछा है एमडी आसिफ साहब ने। वो पूछते हैं कि अभी टाइम्स नाउ में अरविंद केजरीवाल इंटरव्यू देते हुए कह रहे थे कि भारत की कोई भी कंपनी चीन में कारोबार नहीं करती है।
चाइना की इतनी सारी कंपनियां आके इंडिया में काम करती हैं, हमारी कोई कंपनी जाके वहाँ काम नहीं कर सकती, क्यों? उनसे थोड़ा सा उसी टाइम करना चाहिए था कि भाई तुम्हारी चार कंपनी हमने अलाउ कर दी, तीन हमारी भी कर दो।
तो अब आपको बता दें कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी पूरी तरह से झूठ बोल रहे हैं। सीआईआई के सर्वे के हिसाब से इस वक्त तकरीबन 50 से ज्यादा भारतीय कंपनियां चाइना के साथ मिलकर काम कर रही हैं। तो सीआईआई है क्या? तो सीआईआई है कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री। ये एक इंडस्ट्री एसोसिएशन भारत का है जो जिसका काम है कि partnership, partner, partnership industry create करना। तो इसके जो प्रेसिडेंट हैं वो है उदय कोटक साहब और इसमें तकरीबन 9000 से ज़्यादा मेंबर्स हैं और इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। इसको ये इस्टेब्लिश करी गई थी 1895 में। इसमें इस वक्त 1100 एम्प्लॉय काम करते हैं और उनका पर्पस है to create and sustain an environment conducive to the development of India. तो इस एसोसिएशन ने जो सर्वे किया है उसके हिसाब से चीन में व्यापार कर रही चौवन कंपनियों की ये शिनाख्त कर चुका है। यानी कि चीन में भारतीय कंपनियां जो काम कर रही हैं उसमें 54 कंपनीज का ये सीआईआई शिनाख्त कर चुका है और हर एक कंपनी में तकरीबन 50 से ज्यादा एम्प्लॉयज वहां काम कर रहे हैं। खैर, वैसे तो 2014 के बाद से इस देश में झूठ बोलने पर कोई मनाही नहीं है। जो जितना चाहे झूठ बोले, जो जितना बड़ा झूठ बोलना चाहे वो उतना बड़ा झूठ बोले।
झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो, जो भी बोल सकते हैं सब झूठ बोलो, जहां भी बोल सकते हैं झूठ बोलो, जितनी बार बोल सकते हैं झूठ बोलो, झूठ बोलो, झूठ बोलो, बोलो, झूठ बोलो, झूठ बोलो, बार बार बोलो, बार बार बोलो, बार बार बोलो, हर जगह पे बोलो और जोर जोर से बोलो।
तो चलिए इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और अपने अगले सवाल पर आते हैं। तो अगला सवाल किया है मिस्टर मोहन ने। तो मिस्टर मोहन लिखते हैं, वो जो लिखते हैं ऐसा उनको नहीं लिखना चाहिए, ये मैं उनसे कहूँगी, लेकिन उन्होंने जो लिखा वो मैं पढ़कर सुना देती हूँ। उन्होंने लिखा है कि डाकुओं की सरकार ने हैंड सैनिटाइजर पर भी जीएसटी लगा दी है। सरकार के इस फैसले पर कभी अफसोस होता है, कभी हंसी आती है और कभी रोना आता है। और वो हमसे पूछते हैं कि आपका क्या कहना है। तो मेरे हिसाब से तो कोरोना काल में सैनिटाइजर्स पर जीएसटी लगाना तो दूर की बात, सरकार को इसे मुफ्त में बांटना चाहिए, सरकार को इसे फ्री में देना चाहिए। पर यह बात हकीकत है कि सरकार ने हैंड सैनिटाइजर्स पर 18% की जीएसटी लगाई है। और आपने जो हमसे सवाल किया है कि कभी उनके इस डिसीजन पर रोना आता है, कभी हंसना आता है, कभी अफसोस होता है, तो ये बात हकीकत है कि इस बात पर हंसी ज़रूर आती है जो सरकार की तरफ से रीज़न दिया गया है इस पर जीएसटी लगाने का। तो वित्त मंत्रालय की तरफ से एक्सप्लेनेशन दिया गया है कि अगर जीएसटी नहीं लगाई जाती है तो इससे प्रधानमंत्री जी के आत्मनिर्भर अभियान, जो सेल्फ डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट बनाने का जो प्रोग्राम, जो अभियान चलाया गया है, उस वो खतरे में आ सकता है। और ये भी कहा गया है कि जीएसटी ना लगाने से भी उपभोक्ताओं को कोई फायदा नहीं होने वाला है। तो दोस्तों आज का ये हमारा सवाल और जवाब का एपिसोड यहीं खत्म होता है। अगले एपिसोड में जल्दी मिलेंगे और आप हमसे सवाल पूछ सकते हैं हमारे को ईमेल करके। हमारा ईमेल एड्रेस है D R Arshi Tariq at the rate of Gmail dot com. तो दोस्तों थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं अगले एपिसोड में। जय हिंद, सत्यमेव जयते, अल्लाह हाफिज। दोस्तों हमारा पूरा वीडियो और दूसरे और वीडियोस देखने के लिए हमारा YouTube channel politicaltamashawithdrarshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं, तो W W W dot Patreon dot com D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। आप अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर करना हरगिज़ नहीं भूलें। आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर। थैंक यू, मिलते हैं अगले वीडियो में।